वेलकम बाक टिस्ट्रीमर्स आज हम आपके साथ लेके आए हैं शेयर करने के लिए एक और रेस्पी तो तौरोई की सबजी तो आप सबने खाई होगी बनाना भी जानते ही होंगे पर जो इनके छिलके बच जाते हैं उनका क्या करेंगे जड़िये मेरे साथ देखिये कि हमने इन छिलकों का क्या किया सबसे पहले हमने तौरोई को छीला उसके छिलकों को फिर ऐसे छोटा छोटा काटा उसको फिर बेसन नमक मिर्च मसाला के साथ मिक्स करकी उसको फ्राई किया फ्राई करने के बाद जो पकॉरे थे वो तो थे एकदम ही स्वादिश्ट या मीं आशा करती हूँ आपको ये नई रेस्पी अच्छी लगी होगी मैं आपको एक और चीज बता दू कही लोग इसके छिल्के को अपने मूँ पे रगरते हैं इसे स्किन अच्छी होती है ट्राई करके बताईए का कुकी मैंने नहीं किया स्किन पे नहीं लगाया पर खाके इसके पकॉरों को बड़ा ही स्वादिश्ट लगे इसी के साथ आज के लिए व्लोग यहां खतम होता है तब तक के लिए बाई इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा